ये वोट सुप गईज कैसे अब सुभी लोग वेलकम बैक टो में दर गेम प्ले वीडियो दुबार से केलने जा रहे हैं GTA 5 तो जैसे के अब सुभी लोग को याद होगा कि कुछ दिनों पहले हमें Lost Santos में Underwater Mafia दिखा था काफी सारे sweat soldiers उसे पकड़ कर ले जा रहे थे अब कहा ले जा रहे थे क्यों ले जा रहे थे वो हमें नहीं मालूम लेकिन Leicester ने भी उन लोग को देखा था तो Leicester ने क्या करा जितनी भी secret camera थे ना Lost Santos के उन सभी को hack करा और उनका footage देखा उसी time का तो उसके अंदर में truck तो पता चल गए की कौन से थे और उसके अंदर में Underwater Mafia भी नजर आ गया अब वो उससे लेकर गए थे सीधा Government Facility और उनका पीछा करते करते हम लोग भी वहाँ पर पहुँच गए बट जैसे हम लोग वहाँ पर पहुचे तो वो ने गए उस और भी ज्यादा security और भी ज्यादा force के साथ वहाँ से निकल गए किसी और जगा के लिए और फिर हम लोग ने दुबार से इनका पीछा करना शुरू कर दिया लेकिन यार तभी इन लोग को हमारे उपर शक हो गया और इन्होंने क्या करा कि इन जिस गाड़ी के अंदर underwater mafia था उस ट्रक को तो सीधा बेज दिया लेकिन जो बाकी पूरी की पूरी force थी ना उसनी highway block करा और हमारे उपर एक दम जटके से attack कर दिया अब अच्छी बात हुए कि जैसे ऐसे बचकर हम लोग वहां से भाग गए थे और साथ ही हमने एक स्वाट सुल्दर्स को अपने साथ पकड़ लिया तो वह भी जिंदा उसको दबा के टोर्चर करा और उससे नेन का पूरा का पूरा प्लान बाहर निकल वाया तो यार यह लोग पता क्या चाहरे थे कि अंडर्वाटर माफिया को ना यह लोग बेज़दे सीधा नौर्थ यंग्टन बिग माफिया की भाई को मारने के लिए और उसके पीट में इन्होंने बॉम भी लगा जया तो वो भी बहुत खतरनाक यानि कि अगर अंडर्वाटर माफिया मर भी जाता है ना तो वो बॉम ब्लास्ट हो जाए और साथ में जो बिग माफिया का भाई है वो मर जाए और उसको निकालना ना एक टाइप से इंपॉसिबल सा हो रहा है और यार वो जो बॉम है अभी कुछ ही घंटे में फटरने भी वाला है फिलाल अभी हम लोग अपने रेंट वाले हाउस पर आ गयते उसको रेस्क्यू करकर और यह दिखो यार अपनी हारले डेविट सन भी अबर खड़ी हुए है अभी नगाइस जल्दी से मैं सीधा उपर चलता हूँ देखते हैं क्या सीना वो बॉम अभी तक टी अटैच हुआ या फिन नहीं हुआ तो चलो गाईस जार कोई दिकत की बात नहीं अभी ना जल्दी से उपर चलके लेस्टर से ही बात कर लेते हैं फिलाल अभी ना सुभे के पांच बज़रे हैं और अपने दो घंटे बीद भी चुके हैं यानि यह जो बॉम है ना गाईस कुछी तेर में ब्लास्ट होने वाला है तो मुझे नहीं पता भी अभी क्या करना चाहिए और फिलाल या पर ट्रैवर अपना टीवी देख रहा थ कितना काम कंप्लेट हुआ तो चलो गाईसर अभी ना मेरी फिलाल या पर लेस्टर से बात हो गई है और लेस्टर कह रहा है कि इस बॉम को डिफ्यूस करना तो दूर की बात है इन लोग को यहीं नी समझा रहा है कि आकिरकार यह जो बॉम है यह डिएट है ची कैसे होगा क् करते हैं इसे पानी में ले जाके फैक देते तो सीधी सी बात है अंडर वाटर माफिया बच जाता वट अभी यार डिएट है तक नहीं हो रहा है तो पता नहीं आपने पास कोई भी ऑप्शन नहीं है यह ब्लास्ट होगा और हम लोग इसके साथ रहेंगे तो हम भी मरेंगे साथ के साथ अगल बगल कर और जो बिल्डिंग से हो भी सारी के सारी गिरने वाली है क्योंकि पता नहीं यहार कितना बड़ा ब्लास्ट होने वाला है वैसे एक सेकिंड अभी ना फिलाल मेरे दिमाग में बहुत जबरदस्ता आइडिया है अब देखो अंडर वाटर माफिय को तो पता होगा कि इसके उपर बॉम कहां पर लगाए गया है किस जगा पर लगाए गया है तो चलो अभी ना जली से इसी से चलके बात करते हैं फिलाल वो ना विचारा काफी ज़दा घहरी नीन में सो रहा है पता नहीं कितने तीन से सोने नहीं दिया था अभी ना इसको बंद कमरे में कैद रखते थे लेकिन यार ये इतना कहा रहा है कि ऐसा सीन था कि उस विंडो के सामने से ना हुमेल लैप के बिल्डिंग नजर आती थी तो यानि कि वो जो कहें ना कहीं हुमेल लैप के पास ही होगी तो तुछा लोग आई सभी ना जल्दी से हम लोग सीधा उस जगा बर चलते हैं बागी ये कहता कि हुमेल लैप के अंदर है तो मिलको समझ आता बागी है तो मिलको लग रहे है कि यार थोड़ा वो तुन है इसका वहम होगा पर कोई दिक्कत की बात नहीं आर अब जल्दी से वहां पर जाने है अपने बहुत कम टाइम है फट आफ आतनी फ्रैंक्लिन भी तो अपने साथ है तो फटावर से मैं निकल लेता हूं सीथा हुमेल लैप के लिए और वैसे भी गाइस अभी मैं बाइक से जाने वाला तो ठीक है रहा एक ही बंदा चल रहा है ज्यादा बढ़िया रहेगा बाकि भी 100% में मालूम भी निया कि यार लेप के आसपास यार कोई भी बीडिंग नहीं है और अंडरवर्टर माफिया गहरा है कि उसके सामने में लैप की बीडिंग थी यानि वो किसी और बीडिंग में तबी तो वह कह रहा है सामने बीडिंग और यहां पर मैं गाड़ी में क्यों बैट रहा हूं इसको बंद कर चुकी हैं और अपने पास अभी तीन से चार गंटे और हैं तो हमें अभी ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना जल्दी से वहां पर पता करकर आना है क्या सीन है और अगर बंब डिफ्यूज नहीं होता तो फिर यार हमें अंडर वाटर माफिया को अलबीदा करना यूटन लेने से बढ़ी है ना अपनी गाड़ी को यहीं से पार करा लेता हूं क्योंकि घुमा फिराके मेरे को वापिस यहीं पर आना है तो यहां से चलेंगे तो ज्यादा बैठर रहेगा बाकि यह फट्टे को भी यही पर लगना था चलो कोई नहीं आर वैसे हम लोग का चलो कोई दिक्कत की बात नहीं वैसे आर देखो जो भी काम है ना हमें जल्दी से जल्दी खतम करना पड़ेगा उतने ही ज्यादा चांसिस रहेंगे अंडरवाटर माफ्य को बचाने के क्योंकि आर अपने पास टाइम की कमी है इस टाइम पर ताकत अपने पास पूरी है ब बाकी भी इस गयार में को एकदम शान्त लग रहे है बट एक चीज़ में को समझनी आई अंडरवाटर माफय ने बोला था वो जिस भी घर में तना उसके सामने उसे हुमेल लैब नजर आ रहा था बड़े-बड़े माउंटेन एक माउंटेन ये हो गया दूसरा माउंटेन यह हो गया तो यहां पर तो दूर दूर तक भी कोई भी बिल्डिंग नहीं है तो मेरे को लग रहा है उसे कोई गलत फैमी होगी फिलाल पीछे की तरफ में यहां पर एक सेकेंड इधर नहीं कुछ अजीब-जीब सी मशीने लगी हुए है और यहां पर चोटा सा बेस बना ह हो जहां तक देखने में लग रहा है तो मुझे तो यहीं जगा लग रही है क्योंकि इसी के अंदर से उसे सामने हुमेल लैब नजर आ सकता है बागी यहां पर आसी कोई भी जगा नहीं है तो जल्दी से हम वहां पर चलते हैं बाग यार इधर ना काफी ज़दा फिलाल सामने से गाड़ी जा रही है पहले से जाने दो वैसे ही वह चले जाएगी हमें तो उसके पीचे से निगलना कोई भी दिक्कत की बात नहीं है फटावट से अपनी बाइक हो है आपर मैं लेफ लेदा हूँ जल्दी से राइट लेते हैं आगे वाले कट से मैं दुप पाक कर देता हूँ क्योंकि इसका साउंड ना बहुत जादा लाउड है अगर जादा मैं चला हूँ या फिर गल्ती से मैंने आपर रेस दे दी ना तो सीधी सी बात है वो लोग हमारी आवास सुन लेंगे और फिर थोड़ी बहुत गरबड यहां पर हो जाएगी वैसे एक कि इधर कोई भी CCTV कैमरा नहीं होगा जहां तक मुझे बता है क्योंकि पूरा को पूरा जंगल वाला एरिया है वैसे इस जगह को ना देखके तो मुझे 99% लग रहा है कि अंडर वोटर माफिय को ना उन लोगों नो यहीं पर छुपा कर रखा होगा और इधर ही कहीं इसके खतरनाक से वैपन है और वो देखो वो तो यहार इस तरफ में देख रहा पीछे हो जाओ पीछे हो जाओ अगर उसने देख लेना काफी ज़्यादा बड़ी गरबड हो जाएगी एक काम करता हूं पहले ना थोड़ा सा पीछे चलता हूं ताकि मैं स्नाइपर से देख वैसे मैं हुमेल लैब ना आए वे काफी टाइम हो गया और जब भी मैं आता था ना पीछे से निकल लेता तो शाय से उसी के बीचे वाला बेस बन गया हो और इधर एक बहुत बड़ी बिल्डिंग थी जो कि इन्होंने हटा दिया भाई पता नी क्या ही करे जा रहे है मिलि अभी ना आगे चल कर हम लोग इसके बजाने वाले हैं तो जल्दी साजा फ्रैंकलिन फटावर से वहीं पर चल के इनका मूँ तोड़ेंगे बाई यहां पर अलड़ी काफी सारे बंदे हैं तो इसको भी मैंने मार दिया और नीचे की तरफ में भी काफी सारे बंदे हैं यह से फाइट ही लेनी चाहती है तो जैसे कि आप लोग यहां पर देख पा रहे हो भी ना फिलाल फ्रैंकलिन में भाग कर दूसरी साइट से आ गया है और यहां पर यार सोल्डर्स भी अतना दिमाग लगाना शुरू कर रहे हैं बाकी दोर फ्रैंकलिन ने भी दबाके इनके ग अब फिलाल यहांपर अल्मोस ने सबको मार दिया अपनी एंट फोर ने निकालके चार पांच बंदे बचे उनको भी मारता हूं तो गाईस जर अभी ना फिलाल मेरे साप सुझ यहांपर सारे की सारे बंदे मारे जा चुके हैं तो घचाए तो जल्दी से हमें यहां से आग उसके गोली पड़ गया है इसी वजह से वह गिर गया है तो चलो अभी जल्दी से आगे चलता है फिलाल फ्रैंक्लिन तो पीछे की तरफ में रूप मेरे को मतलब की लोकेशन देती रही हो और अकर भागने को तो सीधा बाइक लेकर आजे तो ज्यादा बैटर रहेगा अब द बंदे हो रहा है काम करता हूं इनको भी मारके नहीं आपर इनका खेल में खतम कर देता हूं बागी तो यहां पर चार पांच नहीं एक के वाद इक इदर नीचे से निकले जा रहे है और वो देखो भाई उदर हेलिकॉप्टर क्रैश हो रहा है उसके पीछे चुपने के लि सामने की तरफ में एक बंदा था तो चलो काईस यहां पर मैं एक दम अराम अराम से अपने कदम आगे बढ़ाता हूं वही वाला रूम है जिसके अंदर यह लोग अंडर्वाटर माफय को छुपा के रखते दे और यह दिखो यह चेरा जिसके ओपर शैसे लोगोंने उसे ब यहां पर एक कंप्यूटर है जो की ओन पड़ा हुए पता नहीं इसके अंदर क्या चल रहा है फिलाल इदर काफी सारे बॉम है और यह गून है तो के यही है वो बंदा जिसके चिलनानी के वाज आ जारती उठ तो गैस अभी ना फिलाल यह बंदा हमसे काफी ज्यादा डर चुक है लेकिन अभी मैं ऐसे बहुत ही बुरी तरह कूटने वाला हूं सिर्फ इस बात के लिए कि इसने बंब बनाया क्यों तो चलो भाई अभी ना फिलाल यहां पर मैंने से मार मारकेस का भूत बना दिया इसके मुह पर गूसा मारना पड़ेगा वरना इसके बिलकुल भ लेकर चलते हैं यहीं बंदा है जो की बंब डिफ्यूज कर सकता है तो फ्रैंकली उठाले से जैसे उसको उठाया था तो चलो गाइस अभी ना फिलाल यहां पर मैंने साथ चलन लेकर बोल दिया वरना यूँ इसके मत्ते पर गोली पड़ेगी वैसे जो बंदाना काफी खायरा है तो चलो आज आ जल्दी से अपने साथ लेकर गहां से निकलते हैं बाकि मेरे साबसे यहां पर पुली सूल इस भी आती होगी उससे पहले हम लोग ज्यादा बढ़ए तो पुलीस वालों से बचके रहना है क्योंकि अगर पुलीस स्वालों को पता चल गया कि हमने वहाँ पर पूरा कांड कर रहा है तो सीधी सी बात है वो लोग हमारा पीछा नहीं चोड़ने वाले इस टाइम पर ना अपने पास बिल्कूल भी फालतो टाइम ने कि हम लोग पुली सॉलर से भी पीछा चुड़ाएं और अंडरवार्टर माफ़े के पास भी पहुचे और ब वहाँ पर नहीं जगा जगा काफी जादा चेकिंग चल लिए तो इसको पता है जैसी बात नहीं मानेगा फ्रैंक्लिन सीधा इसके मत्य पर गोली बजा देगा तो चलो गाई सब कुछ एक्टम बढ़िया चल ला है तो चलो गाई से रभी ना फिलाल में अपनी गाड़ी को एक दम पतली के लिए उसे भगाते भगाते लेकर पहुचने वाला हूं सीधा अंडर्वाटर माफिय के पास और बीच रास्ते में हम लोग ने अपनी गाड़ी भी चेंज कर ले थी क्योंकि वह जो गाड़ी है तो सीधी सी बाता यह लोग हमारे उपर शक कर सकते थे बाग हैगी तो भी जल्दी से अपनी गाड़ी को मैं आपर घुमाता हूं बाकि गॉल मैप्स एक करी चलोंगा तो ज्यादा बढ़िया रहेगा वैसे में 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 रूट से ले आ रहा है जहां पर पुलिस वाले बहुत ज्यादा ही घुम रहे हैं तो सामने की तरफ में गाड़ी कोई रास्ता निया जल्दी से मैं यहीं से निकल ले तो यह ज्यादा बढ़ी रोड फटावत उपनी गाड़ी हां पर मंदर लेकर चलता हो इधर ही पाक करते है बन्होंगे पार चलते हैं जल्दी से हैं तो पर भाग करा जा तो चलो और अभी ना जल्दी सी से उपर लेकर चलते हैं और अंडर्वर्टर माफिया के पीट पर से वो जो बॉम है उसे डिफ्यूस करवाते हैं तो चलो गाइस अभी ना फिलाल मैंस बंदे को लेकर आ गया हूं सीध आपने रेंट वाले हाउस पर बाकियार इधर यह वैल्डिंग के वाज कहां से आ रही है एक सेकिंड लेस्टर और बैनी पहले इधर थे कहां पर चले गए ऊके तो वो सामने वाली बालकनी में है और एक सेकिंड यहां पर यह ट्रैवर भाई साब तो गाईस तर अच्छे हुआ कि हम लोग साही डाइम पर पहुच तो इसको diffuse करना impossible है यहां तक कि यह खुद ने diffuse कर सकता तो सीधी सी बात है यह से कोई भी diffuse नहीं कर पाएगा लेकिन गाईस जार एक सेकिंड अगर यह डिफ्यूज नहीं कर सकता कम से कम इसे detatch कर सकता है बिना blast करे तो एक बार इससे बात करते हैं देखते हैं क्या कहता है तो चलो गाईसर अभी ना फिलाल यहां पर यह बंदा अंडरवर्टर माफिय को लेकर दूसरे वाले रोम में आ चुका है और यहां पर आकर इसका यह बॉम को detatch करने की कोशिश कर रहा है क्योंकि यह diffuse तो हो नहीं सकता बाकि यह कह रहा है कि जादा टाइम तुमारे पास बचाया सिर्फ और सिर्फ एक घंटा और बाकि है और अभी पता नियार कितना टाइम हैं पर detatch करने में लगने वाला और यह ओ भाई साब यहां पर यह ओ तेरी भेंस की डांग यहां पर पुलिस वाले कहां सा आगए इसकी हैसी कि यह क्या हुआ भाई चलो गाईसर अभी हम लोग यहां से बाहर निकलता है तेरी भेंस की डांग हमें मारेगा मार इसकी भेंस को भाई साब नीचे से भी काफी सारे बंदे आगे हैं अभी नहीं जल्दी से मैं सीधा नीचे चलता हूं भाई यह तो बहुत बड़ी कड़बर होगी और अभी ना फिलाल वो ना इसको मैं उपर आने से पहले ही मार सकता हूं यहां से यहां पर इसको मैं एक दम रख के बजा दे लेकिन गाई जाए अरवी ना फिलाल इन लोगों ने हमें चारो तरफ से बहुत ही बुरी तरह खेर लिया है वाकि यहां पर एक बंदा शाय से और अंदर आने कोशिस का लोगों का कुछ जादा ही हो गया चारो तरफ से इन्होंने हमें गेर लिया है अभी फिलाल में को बहुत ज़्यादा खुंदक चड़गी अब आओ बेटा तुमारी ऐसी कि दैसी तो गाइस अभी ना फिलाल मैं भाग कर सीधा उपर वाले फ्लोर पर आगया हूं और एक के गाइस यार फाइनली पूरे के पूरे एक घंटेक बाद उस बंदे ने वो जो बॉम है अंडर वाटर माफय की बैक से डीटैच कर दिया है और गाइस अभी ना जली से हमें उस बॉम को लेकर किसी ऐसी जगा पर जाना पड़ेगा जहां पर वो ब्लास्ट हो जाए बड़ क किसी को कोई भी नुकसान ना पोचे अब एर देख उसको ब्लास्ट होने से तो हम लोग रोक नी सकते लेकिन अगर इन लोग को पता चल गया ना कि वो बॉम हमारे पास है तो भाई फिर बहुत ज़्यादा बड़ी गरबड हो जाएगी या फिर अगर ने ये भी पता चल ग है मतलब का इस अभी बहुत ज़्यादा गलत सिचेशन है अभी कुछ भी करके नहीं सबसे बहले मैं रास्ता साफ करता हूं मैं तो यह सुच रहें कि जो सामने इतना बड़ा समुध रहे ना उसी के एकदम पानी के अंदर रे जाके उस बॉम को रख देते हैं वहां ब्लास नीचे वाले फ्लोर पर बड़ी बुरी थे रख रहा हूं भी फटावट से जल्दा सीधा अंदर चलो गाइस वाइनली जो बॉम है वो अंडरवाटर माफिय से डीटैच हो चुक है और अभी ना बात है करने का बिल्कुल भी डाइम नहीं है जल्दी से इस बॉम को में ले मैंने अपनी हाथ में ले लिया है फटा फट से ट्रैवर और मैं इस बॉम को लेकर यहां से जाने वाले है तो चलो गाइस अगर मैं बीच रूट से आँगा तोड़ी बहुत गर पड़े जाएगी एक काम करते है पीछे पीछे ना गली की तरफ से चलते हैं हमें कोई देख भाली लग रहा है बहुत कोई पुलिस वाला इधर तो नहीं न चलो ठीक है यहां पर कोई भी पूलिस वाला नहीं है मैं तो सुचरों गाड़ी में बैट कर जाओं बट आर कोई दिक्खत नहीं पैदल जाएंगे सीधा पानी के बीच में ले जाकर इस बॉम को फैकेंगे तो ओकी गाईस है रभी ना फिलाल मैं बॉम को लेकर भागता भागता बीच पर तो आ चकाओं बट यहां पर कोई भी बोट या फिर कोई भी जट्स की नजर नहीं आ रही और अगर मैं स्विम करके जाओंगो इस बॉम को डान ले तो भाई कोई भी चांस नहीं है कि मैं ब बॉम को डाल देते पानी में तो भी कुछ इसका टाइम भी नहीं बता भाई में यहां पर कड़ा हुआ है एक सब्सक्राइब निकल जल्द से बहागे ना तेरी बहार निकल जल्द से तो चलो गैस अभी फिलाल से डाइम पर मैंने इसके लिक्ताम भर के गोलियां बजा दी जल्दी से मैं बैटता हूं सीधा हेलिकॉप्टर के अंदर और फटा फट से लेकर चलते हैं जल्दी जल्दी ट्रावर जल्दी बैट अपने पास यार अभी ना बिल्कुल भी टाइ में ड्रॉप कर देना चाहिए क्योंकि अरभी जदा टाइम भी ने बचा वरना मैं इसे और भी जदा दूर ले जाता और वह सामने की तरफ में कोई आयलेंड है चलो अरभी टाइम ने बाद में कभी चलेंगे वी फटवट से बॉम को फैक देते हैं तो चलो गाइस यार ट काफी जादा अंदर जा जो गया है तो भाई यह जो ब्लास्ट है ना मेरे को पता था बहुत जादा का तरनाक होने वाला है आप लोग को याद होगा कुछ इसी टाइप का ब्लास्ट एक बारी लॉस्ट गैंके मां भी वह था भाई पानी के चीटे इतनी जादा उचाही त जादा चलो गाईस जो भी अच्छी बात है बच गए सारे के सारे लोग अभी फिलाल अंडर वाटर माफिय को भी में बचा कर रखना पड़ेगा क्योंकि पुलिस वाल हो है कुछ पता नहीं अभी सारी की सारी पुलिस ना उसी की तलाश में लग गई होगी अभी जहां तक बोम के वास्तों पूरे के पुरे शाहर ने सुन ले होगी तो सब को पता चल गया होगा बोम इधर ही ब्लास्ट हुआ है तो यह काम करते हैं हम लोग सबसे पहले अपने हेलिकॉप्टर को लेकर यहां से निकलते हैं ताकि हमारे उपर किसी को भी शक न जाए तो उखी वहाँ पर पूरी की पूरी स्वैट सुलजर टीम ने अटाक कर रहा था तो उन लोग को पता होगा कि हम लोग यहां पर दुबार से आ सकते हैं तो वहाँ पर जाना बिल्कुल भी खत्रे से खाली नहीं है तो अभी ने काईस जल्दी से मैं दूसरे न्यू सीक्रेट बेस प वैसे ही सीक्रेट बेस आप फिर को सीक्रेट बंकर तो अच्छा लोग जदी से अंदर चलते हैं और देखते हैं कि आकर का लेसर का न्यू सीक्रेट बेस कैसा है वही वैसे देखने में नहीं काफी जदा अलग सी है अभी थक जो बेस थे वह था थोड़े अलग साइड पर तो चल यहां पर यह खुला है क्योंनी एक से किडिवाला शुटर शाह से लॉक हो रहा है पतानिया शाह से एंट्रेंस आगे से जहां तक मुझे लग रहा है यह वह जगा नहीं है जो लेस्टर ने में जगा दी थी वह यह वाली है तो एक सेकिन अभी ना जल्दी से चुप- माफिय लेस्टर और फ्रैंक्लिन तीनों की तीनों यहीं पर है और यह कैसा ड्रोन है जाए जिसमें की बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी और फिर अंटरवाटर माफिय को पूरे-पूरे-दिन इसी एक कमरे में बंद रहना पड़ेगा, यह बाहर निकलेगा तो CDC बाता पूलिस वाले से ढूंड लेंगे, और फिर हम लोग भी फश जाएंगे, और यह भी फश जाएगा, तो इतनी मुश्किल से बचा है, तो हम लोग ऐसा आप दूबारा रिस्क नहीं उठाना चाहते है तो CDC बाता यार, अभी कुछ न कुछ तो करना पड़ेगा, तो मैंने लेस्टर को बोल देख, जल्दे से जल्दी कोई न कोई प्लान बता कि जिसके तरू हम लोग सेफली से बाहर निकाल दें, और किसी को हमारे उपर शक भी न जाए, बाकी तो आर आप लोग यहाँ पर सा साफ साफ बोल देंगे, और अभी न लेस्टर ने उन्हें धमकी भेस दिया है, कि तुम लोग इने बचाना चाहते हो, तो यह करफी बंद कर दो, हम लोग इसे नॉर्मली छोड़ देंगे, अब बाकी यहार देखते हैं, उनकी तरफ से क्या रिप्लाय आता है, और पीछे क मेरे को लग रहा था बातरूम है, यहां पर भी कुछ ने कुछ लैप्टॉप रखे हुए है, तो यह बहुत कुछ यहां पर चेंज हो चुका है, तो यह देखो, जो भी चीज़ है ना बहुत ही ज्यादा बढ़ी है, तो जल्दी से एक बारी में लेफ्ट की तरफ में यह चेक कर ले दो, यहां पर ओके तो यह भी CCTV कैमरे के मोनिडर है, और नीचे की तरफ में यहां पर एक और लॉक कर रहा है, यहां पर यह लेस्टर ने लॉक कर रहा है, तो चलो अब इना जल्दी से सीधा उसके पास चलते हैं, और बात करते हैं कि कोई प्लान बना या फिन न चेक कर रहा है, और अगर उसे वो मिल गया ना, तो सीधी सी बात है, हमी लोग बहुत ही बुरी तरह फसने वाले हैं, तो अभी ना फिलाल लेस्टर कह रहा है, कि तुम जल्दी से उस वाले प्लेन को लो, और साथ में अंडर वाटर माफय को लो, और इस शहर से निकल जाओ मतलब की काईस हमें क्या करना है, अंडर वाटर माफय को नौर्ट येंग्टन छोड़ कराना है, बट लेस्ट कहरा है कि ना, तुम पूरा शहर से बाहर मत जाना, बॉर्डर पे इसे छोड़ देना, क्योंकि सैनेंड्रिया सिटी के अंदर ही खतर है, उसके बात खतरा नहीं लेकर चलते हैं, बाकिया रभीना मैं हेलिकॉप्टर से जाने नहीं वाला, इतनी सी दूर जाने में पता नहीं कितना लग जाएगा, तो चलो काईस रभीना फिलाल यहां पर अंडर वाटर माफय भाग कर इस बेस के बाहर आ चुका है, वैसे बेस नहीं है, यह एक छोटा स इतना टाइम नहीं है, बाकिया गाड़ी का साउंड कितना जादा मस्ता सा यार, तो चलो यहार, अभी जल्दी से इस गाड़ी को लेकर चलते है, सीदा उसी जगा पर, वैसे लेस्टर ने कहा था बहुत तकड़ी जगा चुपाया है, तो चलो काईस रभीना फिलाल मैं काफी जादा डेंजरास, तो इसलिए बड़ी हैसे यारी इसको देखके, तो चलो यार, अभी जल्दी से अपनी गाड़ी को मैं यहीं पर खड़ा करता हूं, हमें इसी वाले जो आप सरकल सा देख पारें, इसको क्या कहते हैं, मेरे को पता नहीं को नाम याद था, अगर आ काफी जादा उचाही पर हमें चड़ना पड़ेगा, और इसके अंदर लेस्टर ने उस हेलिकॉप्टर को चुपा के खड़ा गर है, तो जल्दी से अंदर चलके देखते हैं, तो खी जैसे कि आप लोग यहां पर देख पार हूं, बाकी तो आप लोग यहां पर सामनी की त सरते हैं, और फटावट से इस हेलिकॉप्टर को लेकर यहां से निकलते हैं, वाई काफी जादा बढ़िया लग रहा है, मतलब की पहले कैसा सा था यार ब्लाक के लरगा, और अभी यहां पर काफी जदा तगड़ा लग रहा है, तो यह ना कुस टाइम के लिए हम लोग सरते हैं, और फटावट से जल्दी से आकर हेलिकॉप्टर में बैट, और यहां पर इस वाले हेलिकॉप्टर के अंदर सिर्फ दो बंदों की जगहनी है, पीछे इसके अंदर काफी ज्यादा बढ़ा है, और मैं बता क्यों रहा हूं, मैंने आपको अलड़ी दिखा रहा है, काफी ज़्यादा मसता है, तो चलो अर अब इना जल्दी से इस हेलिकॉप्टर को हम लोग लेकर यहां से निकलते हैं, बाकियार एक चीज़ मैं आपको इसकी खास बताओ, यह जो हेलिकॉप्टर है ना गाइस यह प्लेन भी बन जाता है, यह देखो, मतलब वकर आपको इस स्टार्ट कर लेकर हम लोग यहां से निकल लेते हैं, बाकियार यहां पर इससे लॉक करना तो मैं भूली गया, जल्दी से यहां पर जो इसका डोरा वो भी बंद करता हूं, बाकियार एक मिनट, एक मिनट यह कुछ जादा ही पास्त है, इससे कंट्रोल करने ना गाइस चुक है और सब कुछ जो चुक है जहां तक है, तो कि काईस यार फाइनली मैं अपने हेलिकॉप्टर को लेकर सैन अंड्रिया सिटी से बाहर आ चुका हूं, तो काईस अभी ना जल्दी से लेकर चलते है सीधा नौर्ट यहां एक सेकिंड नीचे की तरफ में यहां पर पु तो इस वाले पीचे बढ़ गए और अपने हेलिकॉप्टर की स्पीड गाईस अभी ना में बढ़ानी पड़ेगी, इसको जल्दी से नहीं आ यहां पर मैं प्लेइन मोड पे स्विच करता हूं, बट यह चलते वे शैसे स्विच नहीं होता, पता नहीं आर अभी ना फिलाल वैसे और बोट वगरा मिल जाती तो काफी ज़्यादा बड़े रहा था, बट कोई नहीं चलते हैं सीदा वहां तक गलाइड तो होई जाएगा, बट बहुत दीरे दीरे होगा, तो चलो गाईस यार फाइनली मैं अपने पैराशूट को गलाइड करते करते, बीच तक पहु मैं तो अपना शोरों का बिजनस कर रहा हूं तो मेरे उपर शक करने की कोई भी जरत नहीं है, फिलाल अभी जल्दी से पहले काम करता हूं, यहां पर यह जो अपना मास्क यह इटा लेते हैं, अभी अपने को कोई भी डरने की बात नहीं है, और गाइस साइकल दोनों ही मज़ा आता है, आप में इसे कोन को रेगुलर सैकलिंग करता है, कमेंट में जाकर जरू बताना, और यार एक चीज़ना मेरे को समझ नहीं है, कि आकिरकार मिलिटरी वालों को पता कैसे चला, कि यह वह ही है, मतलब कि यार वो लोग ने सीधा उसे पहचान लिया, जबकि उस सीक्रेट बेस पर पहुचने वाला हूं, और यार वैसे आप में से बहुत सारे लोग यह सोच रहे होगे, कि पहले मैंने मास्क लगा रहा था, और अभी हटा के वलिया, तर दीको बीना फिलाल हमें डरने कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि यार अबीना फिलाल अं पर अंदर, लेस्टर को मैं बतायता हूं कि ऐसा ऐसा सीन है, और मैं जा रहा हूं यहां पर सीधा शोरूम, बाकि लेस्टर ओके तो लेस्टर यह बैठा, ओ भाई साब, यह तो यहां पर अपना ड्रोन टेस्ट कर रहा है, डंक से उड़ रहा है, या फिन नहीं उड़ लेस्टर को मैंने पुरा-पुरा सीन बता दिया है, लेकिन बीच रास्ते में पुलिस वालों ने हमारा जो एवेंजर प्लेन है, उसे देख लिया था, तो लेस्टर कहरा है कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, अब यह जो हाइस्टन है, हम लोग करके रहेंगे चाहे प्लेन हो, चाहे ना हो, अब पतानी यार कैसी आइस है, कौन सी आइस्ट है, लेकिन बस मुझे इतना पता है कि बहुत ही जादा तगड़ी होने वाली है, तो चले आर अब यह जल्दी से मैं यहां से निकल लेता हूँ, बाकिया लेस्टर कहरा था कि ऐसी आइस्ट है ना, तुमने कभी जिन्दगी में सोची भी नहीं होगी, पतानी यार कितना पैसा हम लोग इस हाहिस्ट में चुराएंगे, या फिर क्या होने वाला कुछ नहीं वालू, तो चले आर अब यह जल्दी से इस वाले हेलिकॉप्टर में बैठता हूँ, और फटा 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 भी मैं निकल ल बाइक से बनाई है, अभी चल कर देखते हैं, अगर बन गई होगी तो आज ही इपने शोरू में लेकर आजेंगे, वरना फिर एक दो दिन ओर वेट कहलेंगे, क्या ही कर सकते हैं, तो चलो guys यार, finally मैं अपने हेलिकॉप्टर को लेकर पहुच चिकाऊं, सीधा पलेड ओवे और सामने की तरफ में एक पोली स्टेशन है, जो कि काफ भी जाता ना बड़ा हो गया, पहले मतलब इतना जाता बड़ा नहीं तो उसके पीछ एक हैली पैड भी आगया, और कुछ अलग सा मिर को लग रहा है, तो वहाँ पर चल करने एक बार ही चेक आउट करेंगे, अभी पर चल करेंगे, पर अपने स्कूटर मेरा नहीं है, पता नहीं किसका है, पिलाल मैंने यहां पर इसे चुरा लिया है, जल्दी से लेकर चलता है सीधा सामने की तरफ में यहीं कहीं पर तो उसमने में को शौप बताई थी, तो हम वहाँ पर चलते हैं और उतर अंदर चल कर लेखते हैं अपनी बाइक जो वो कंप्लेट हुई या फिर नहीं हुए, यह क्या एक स्कूटर क्या है, मैं इसा आज के बाद नहीं चलाओंगा वाई, सच्छी में मैंने ब्रेक मारी है, और आप लोग दिखो वाई, स्किट कितनी ज्यादा लगे, मतलब कि क्या ही खतम ब् बने बाद लाकर दे थी और इनको बोल दिया था, कि इने रिपेर करके इक्टम नू कर दो पिलाल सारी की सारी गाडिया यहाँ पर हो चुकी है, और यह जो बाइक है ना, यह पहले बनवाया ऐ, इस टाइप की बाइक मैने बहुत पहले देखी थे तो सेम तूसेम वैसे की बाकियार आप लोग आपर देख पारें थोड़ी बहुत बाइकों पर काम चल रहा है मतलब भी सारी बाइक मोडिफाई नहीं हुए है पर एक काम करता हूं जितनी मोडिफाई हुए है ना उतनी लेकर यहां से निकल लेता हूं इनकी पेमेंट कर देते हैं अंदर बॉस को बा बाइक के रेट नहीं पता पर जो बॉस आई इसको कॉल करके बुला रहा है कहरा थोड़ा बहुत टाइम लग जाएगा आने में जब तक तुम लोग वेट कर लो तो चलो एक काम करता हूं जब तक ना मैं भी बैनी को कॉल करकर बोल देता हूं कि फटा-फट से ना टैसला ट्रक लेकर पलिटो बे पोज्जा वरना है यह सारी के सारी बाइक में लोड किसमें करकर ले जाओंगा बाकि जब तक एकाद बाइक अपनी और मोडिफाय हो जाएगी तो चलो गाइस यार फाइनली वेट करते करते हैं पूरा पूरा एक घंटा हो गया और बैनी भी यहां इसके दो मोडल बने थे यह खराब है तो अब इसके बनाने के लिए बोला था वह तो खराब हो गया जल्दी से हम लोग यहां पर अंदर चलते हैं बाग्यार यह यहां पर यह बंदा काफी जद्धा मैनत कर रहा है मुझे लग रहा है इसको में बैनी के साथ ही ले जाना च देने हैं लेकिन अबीना फिलाल अपना काम पूरा नहीं हो अभी तीन-चार भाई के ओर है जो कि मुझे यहां से लेकर जानी है बाकि यह जो बंदा था टीवी कैसे देख रहा था एक तम उसके अंदर घुसके तो आप लोग तो ऐसे टीवी नहीं देखते ना यह ऐसे मत लेकर करो आखें वागे थोड़ी वीक हो जाएगी कोई फायदा नहीं तो चलो अभी नहीं करके सारी की सारी बाइक जो यहां से लोड कराते हैं बाकि एक इदर खड़ी होगी चलो वह तो खराब थी वैसे विशाए से लोग ले गयोंगे बाहर तो भी फटवट से गाई ज तो भी फटवट से नहीं महाँ पर चलते हैं और देखते हैं यह जो ट्रेलर काईस यह तो काफी ज़दा छोटे हैं अब पता है नहीं यार इसके अंदर अपनी सारी की सारी बाइक साप आएगी या फिर नहीं वैसे जहां तक है तो आई ही जानी चाहिए चलो अर अभी जल मुश्किल होता है क्योंकि राइट मोड तो यह लेफ्ट जाते हैं और लेफ्ट मोड तो राइट जाते हैं तो चलो यार अभी फिलाल यहां पर मैंसे लेकर आ चुका हूँ बाकि अबिना में एक चीज़ और चाहिए होगी जिसके तरू हम लोग इस पे बाइक से बात कर ल बाइक लेकर हम उपर चड़ाते हैं वैसे जहां तक मुझे लग रहा है सारी की सारी बाइक से उपर आ जाएंगी वह जो बड़ी वाली बाइक है ना वही कुछ जादा जगा लेगी तच्छा है लोग ऐसा भी ना फिलाल यहां पर एक बाइक मैंने लोड करवा दिया है वै कि यह गाड़ी इसके उपर चड़े भी पाएगी इसका कुछ जादा वेट है मैं तो सुच रहों इसको चला की ले आओ नहीं यार अभी लोड करके ले जाएंगे सारा का सारा तो चले और अभी ने बाइक से लेकर निका लेते हैं सीधा अपने शोरूम के लिए बाइक यह अंदर ही रखी हुए है तो जिब हम लोग दूसरा राउंड लगाएंगे तो उन बैक्स को लेकर चले जाएंगे अब ट्रेलर भी चोटा था इसलिए सारी की सारी बाइक से एक बार में नहीं आपाई और बैनी जो है पीछे एक बाइक पर बैटा वह ताकि सारी बैक्स का पर बैटा नहीं सकते क्योंकि जो अपना ट्रक है ना गाइस वो जिस रोड पर है तो वह इतना बड़ा ट्रक है तो थोड़ी दिक्कत आएक चलाने में तो चलो गाई अब इना फिलाल यहां पर पहुचने वाला हूं सीदा अपने शोरूम में बस मुझे आगे वाले कट से अपने ट्रक को यहां पर लेफ मोड़ना एकदम आराम से मोड़ूगा वो देखो सामने से बाइकार आ रहा है इतनी तेज अच्छी बात है कि मैंने पहले मोड़ी बरना बहुत ही बुरी तरह ठुकता बाकि यह बैनी को देखो कहां पर बैठा हुआ है उपर से सिगरेट भ जलते बात कियो रहे लो result जी खेकिंग करने के लिए आतो रहे हैं बाइस फिलाल में जा सकता हूं गर्णे alsam फिलल अपनी अपर को यहां पर आगे लेकर चलते हैं मैंको शमच्क नहीं आ रहा है कि आकर इस से उपर नहीं नहीं हो चाना यह सारी है नहीं लिगल summer तो इसको में अपने शोरूम के अंदर खड़ा करना है तो इसलिए फ्रेंट वाले गेट से जलेंगे ये तो वह आला रास्ता है जहां से किसी को भी गाड़ी रिपेर करवानी होती है वो आता है और ये पुलिस वालों को देखो है तो आपने शोरूम में नहीं जाने वाला एक काम करते हैं अपने ट्रक को न लेकर यहां से निकल लेते हैं कहीं और तो गाईज यार एक सेकेंड हम लोग को तो यहां से भागने की बिल्कुल भी चरूत नहीं है उसले वो अपने शोरूम का ही तो काम कर रहे हैं अगर मिलिटरी के नहीं पूछे गा कि तुम लोग कहां परते इतनी देर से तो हम लोग उसे साफ-साफ बोल देंगी हम लोग अपने शोरूम के लिए बाइक्स की डिलेवरी लेने गए थे और underwater mafia किसने rescue करवाया या फिर bomber को किसने kidnap करा हमें नहीं मालूम और ये चीज़ देखने के बाद उसका शक तो हमारे उपर बिल्कुल भी नहीं जाएगा और साथ के साथ वो बिचारा खुदी परिशान हो जाएगा कि आखिरकार underwater mafia गया का क्योंकि हम लोग उसे साथ बोल देंगे भाई हमारे घर पर आकर देख लो हाई नहीं वो और इस ताइम पर वो बिचारा North Huntington पहुच चुका हुआ तो चलो यार अभी ने जल्दी से अपने ट्रक को लेकर चलते है शोरूम में अगर वैसे मैं यहां से भागता तो बहुत बड़ी गड़ बड़ सकती थी और जैसे कि मैंने सोच था सेम डूसे वही हुआ तो चलो गाईस अभी ना फिलाल यहां पर मैं अपने टेसला ट्रक से बाहर आ गया हूँ और गाईस अभी ना जल्दी से इलते सीधा मिलिटरी के अनल के पास और उससे बात करते हैं आखिरकार क्या सीन है वो हमारे शोरूम में क्या करने के लिए है तो चलो वैसे और काफी ज़दा सिक्योरिटी लेकर आया अज भी और इनसे क्या पूष्टाच कर रहा है सीधा हम से बात कर ले तो चलो गाईस अभी ना मेरी फिलाल यहाँ पर मिलिटरी के अनल से बात हो गई है और गाईस यह कह रहा है कि कोई बात नी तुम नहीं हो गए शाय से तुम्हारे उपर गलती शक कर लिया बाकियार हम लोग ना सही टाइम पर अपने शोरूम पर पहुच गए वरना फिर बहुत ही ज़्यादा बड़ी गरबर हो सकती थी अभी ना फिलाल यह काफी ज़्यादा परिशान है कि आखिरकार अंटर वर्टर माफिय को रेस्क्यू किसने करवाया ये लेकर अभी ना फिलाल यहाँ पर मिलिटरी करनल अपनी गाड़ी लेकर वापिस जा रहा है और हम लोग भी निकल लेते हैं सीधा अपने शोरूम में क्योंकि यार यह सारी के सारी बाइक समय यहाँ पर लोड करवानी है बाकि यह आप लोग यहाँ पर देख पारे हैं कितनी जादा फोर्स लेकर आया था यानि कि अगर हम लोग इससे लड़नी की कोशिश करते हैं तो सीधी सी बात अजवर जस्ती की बहुत खतरनाक लड़ाई हो जाती बाकि तो आरे सारे के सारे लोग यहाँ से एक एक करके निकली रहे हैं वैसे अपना जो ट्रैक है ना इतना ज़्यादा बड़ा है कि पैंजर वैंजर सब आ जाएगा यहाँ पर लेकिन कोई दिक्कत नहीं आएगी पर और लोग उसके बहुत जादा क्लोज है तो जल्दी से जाओ सब्सक्राइब करतो चैनल को जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया है और अपने सेट्राप की एक फोटो में अपने इंस्ट्राइम पर भी डाली हुए तो आप लोग वहाँ पर जाकर भी देख सकते हो बाक जाट ओ किया है